आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं GSTR1, GSTR2A and GSTR3B in Tally Prime। आइए देखते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। मैं अंकित आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे। यदि आप भी चाहते हैं tally prime को कंप्लीट सीखना, वो भी एडवांस टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ, तो आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर tally prime advance वाले सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। हम सीख रहे थे GST. GST में यहाँ पर अभी हम लोग सीखने वाले हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा GSTR1, GSTR3B। जब हम ट्रैक GST return activities पर इंटर करेंगे, यहाँ पर आपके सामने में दिखेगा GSTR1, GSTR2A, GSTR2B and GSTR3B। इन सभी को हम सीखने वाले हैं। इन सभी को सीखने से पहले इस कंपनी में एंट्री करना होगा, तो एंट्री तो है नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी मैं आता हूँ यहाँ पर डे बुक में, और डे बुक में आने के बाद यहाँ देखिए पूरा खाली है। तो सबसे पहले एंट्री करेंगे, तो मैं आपको एंट्री दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर एक एंट्री लिया है छोटा अमाउंट का, ताकि आपको अच्छे से डिटेल में समझ में आए कैसे आईटीसी होता है, मतलब input credit tax, tax payable कैसे निकालेंगे, मतलब जो टैक्स हम पे करेंगे गवर्नमेंट को वो निकालते कैसे हैं, मतलब कितना पे करना है, कैसे ओरिजिनल GST नंबर फिल करेंगे। यहाँ पर देखिए एंट्री क्या है, आइटम है बैग, कैटेगरी अभी हम प्राइमरी रखे हैं, मैंने जान के रखा है, ग्रुप प्राइमरी है, क्वांटिटी यहाँ पर हम 10 पीस लिए हैं, रेट आपको दिख रहा है 250 है। यदि 250 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2500 होगा। GST रेट दिख रहा है और GST अमाउंट दिख रहा है। यहाँ पर 12% टैक्स लगा है। तो आइए इस एंट्री को हम पास करते हैं tally prime में। एंट्री देखिए क्या लिखा हुआ है, purchase goods to Ravi on credit, उधार बेसिस पे रवि से हम सामान खरीद रहे हैं। यहाँ पर आपको उसका GST नंबर दिख रहा है, इनवॉइस नंबर दिख रहा है और जिस डेट में खरीद रहे हैं वो डेट दिख रहा है। तो आते हैं tally prime पे। Tally prime पे आने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको जो ध्यान देना है वो देना है कि आपकी कंपनी में GST नंबर है कि नहीं। यदि आपकी कंपनी में GST नंबर नहीं है, यहाँ पर आपका GSTR1, GSTR2 और GSTR3B में आपका अमाउंट शो नहीं होगा। सबसे पहले आपको अपने कंपनी डिटेल में GST नंबर डालना है। कैसे डालते हैं, कीबोर्ड से F11 करेंगे। F11 करने के बाद आपको आ जाना है यहाँ पर enable goods and service tax में। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा लिखा हुआ है GST I N slash U I N। तो यहाँ पर आपको GST नंबर डालना है, वो भी ओरिजिनल होना चाहिए, मतलब कुछ भी एग्जाम्पल नहीं डालना है। आप गूगल पे जाइए, वहाँ पर आप अपने स्टेट का GST नंबर सर्च करिए, आ जाएगा, वहाँ से आप लिख सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर लिख देते हैं।
GST नंबर लिखने के बाद आपको इंटर करना है। यहाँ पर हम एक्सेप्ट कर लिए कंट्रोल ए से। एक्सेप्ट करने के बाद इंटर करते जाते हैं और एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने कंपनी में GST नंबर फिल कर दिया है। नेक्स्ट अब हम लोग को यहाँ पर invoice बनाना है, तो उसके लिए हम आएंगे वॉचर्स पे, भी प्रेस करेंगे, वॉचर्स पे आ जाएंगे। यहाँ पर मेरा परचेज खुला हुआ है, नहीं तो मुझे F9 करके परचेज खोलना पड़ता। यहाँ पर मुझे क्या डालना होगा, invoice नंबर डालना होगा। तो invoice नंबर देख लीजिए क्या है, R A slash two zero eight slash twenty four twenty five. तो यहाँ पे हम लिख देते हैं। लिखने के बाद इंटर करेंगे, डेट ऑटोमेटिक आ चुका है। पार्टी का अकाउंट नेम लिखना है, मतलब पार्टी का नाम क्या है, तो नाम आपको दिख रहा है रवि है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं रवि। रवि लिखने से यहाँ पे नहीं लिखाएगा, इसके लिए आपको लेजर तैयार करना होता है। अल्ट सी करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे रवि, इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पर लिखेंगे सन्ड्री क्रेडिटर। आपको पता है ये सारा चीज़, क्योंकि मैंने पिछले पार्ट में आपको ये सारा चीज़ डिटेल में बताया है। तो यहाँ पर हम फटाफट बना लेते हैं। यहाँ पर पैन नंबर मांग रहा है, तो पैन नंबर हम लिख देते हैं जो वहाँ पर लिखा हुआ था। तो यहाँ पर आप देख लीजिए GST नंबर क्या है, मैं इसे वहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। यहाँ पर फटाफट मैं लिख लेता हूँ। उसके बाद पैन नंबर लिखने के बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर GST नंबर में सेम चीज़ डाल देंगे। लिखने के बाद इंटर करेंगे, फिर इंटर करेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरा, इसको एक्सेप्ट करते चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरा क्या हुआ, पार्टी अकाउंट नेम बन चुका है। उसके बाद पार्टी लेजर बनाते हैं। यहाँ पर परचेज अकाउंट रहेगा, यहाँ पर आपका अंडर में आ जाएगा परचेज अकाउंट, ये चीज़ आपको पता है। इंटर करके आएंगे नीचे और यहाँ पर टाइप ऑफ सप्लायर में गुड्स रखेंगे। उसके बाद इंटर करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ देखिए, जो यहाँ पर GST रेट डिटेल है, यहाँ पर स्पेसिफाइड डिटेल here करेंगे, इंटर करेंगे, टैक्सेबल रहना चाहिए। और यहाँ पर आपको नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में क्या रखना है, यहाँ पर फर्स्ट वाला रखेंगे लोकल परचेज टैक्सेबल। ये मेरा tally prime जो है इसका वर्जन 4.0 है, इसलिए कुछ इस प्रकार का दिख रहा है। यदि आपका पुराना वर्जन है तो वहाँ पर कुछ और दिखेगा। इसको एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद नेम ऑफ आइटम बनाना है, तो यहाँ पर क्या था आइटम का नाम, बैग था। उसके बाद इंटर करेंगे, अंडर में कुछ नहीं था, कैटेगरी भी कुछ नहीं था, यूनिट था पीस, तो यहाँ पर हम बना लेते हैं। बनाने के बाद नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस में कुछ नहीं रहेगा, इंटर करेंगे। यहाँ पर GST डिटेल अप्लीकेबल रहेगा, इंटर करते हैं और यहाँ पर स्पेसिफाइड डिटेल here रहेगा। उसके बाद टैक्सेबल, टैक्सेबल परसेंटेज था 12%, तो यहाँ पर 12% डाल दिए, गुड्स रखेंगे, इंटर करेंगे। उसके बाद कितना पीस हम खरीद रहे हैं, तो 10 पीस खरीद रहे हैं और एक पीस का प्राइस है टू फिफ्टी रुपीज़, इंटर करेंगे। अमाउंट आ चुका है, टैक्स लगाना है तो इंटर करके नीचे आ जाएंगे, अल्ट सी करते हैं और यहाँ पर हम बना लेते हैं GST का लेजर।
sgst, यहाँ पर gst रखेंगे और sgst के लिए sgst मैच कराएंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ पर आपको परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन में कुछ नहीं डालना है, तो यहाँ पर मेरा gst कटा नहीं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो मैंने यहाँ पर sgst लगाया है तो यहाँ पर मेरा टैक्स नहीं कटा। मैं बैक आता हूँ, बैक आने के बाद आ जाएंगे यहाँ पर परचेज में, कंट्रोल इंटर करेंगे और कंट्रोल इंटर करने के बाद जो यहाँ पर नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन है इसको यहाँ से हम ऊपर आएंगे और इसको यहाँ से पहले की तरह रहने देंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरा टैक्स कट चुका है। इंटर करेंगे, cgst रखना है, अल्ट सी करेंगे और यहाँ पर cgst बना लेते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे, परचेज टैक्सेबल दिया हुआ है। cgst में भी यहाँ पर हम ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर gst, gst रखने के बाद cgst, उसके बाद कंट्रोल एस एक्स है। तो यहाँ पर देखिए मेरा sgst भी कट चुका है और cgst भी कट चुका है, मतलब ये वाला इनवाइस मेरा बन गया। इसको हम कंट्रोल ए से सेव कर लेंगे। अब दूसरा सेल का बनाना है तो कीबोर्ड से एफ एट बटन प्रेस करेंगे, यहाँ पर क्रिएट में आएंगे और नाम क्या था हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा जो एंट्री है ये है sold goods to Manish on credit, मतलब उधार बेसिस पे सामान बेच रहे हैं मनीष को। सेम चीज़ है, यहाँ पर खाली अमाउंट ज़्यादा है तो यहाँ पर हम मनीष का लेजर बनाएंगे। अल्ट सी करते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं मनीष। इंटर करेंगे, यहाँ पर सन्ड्री डेटर होगा, सेल में सन्ड्री डेटर होता है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर पैन नंबर डाल देना है, तो यहाँ पर हम पैन नंबर डाल देते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे, gst नंबर भी डाल देते हैं। दोनों आपका इंट्रा स्टेट था, मतलब विद इन स्टेट था, तो इसीलिए दोनों का बिहार में ही हो रहा है। सेल परचेज एक्सेप्ट करते हैं। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर हम कंट्रोल ए करेंगे, फिर कंट्रोल ए करेंगे, यहाँ पर सेल लेजर बनाना होगा तो बना लेते हैं। सेल लिखेंगे, यहाँ पर सेल अकाउंट इंटर करते जाएंगे, यहाँ पर सर्विस के जगह आपको गुड्स कर लेना है, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे। अब सामान वही है तो सामान का लेजर नहीं बनाना है, यहाँ पर हम बैग ले लेंगे, कितना क्वांटिटी है, दस पीस बेच रहे हैं, रेट इस बार कितना है तो पाँच सौ है, पाँच सौ लेंगे, इंटर करेंगे, यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुका है उसका टोटल अमाउंट, टैक्स लगा देते हैं, cgst इंटर करके sgst। तो यहाँ पर देखिए मेरा cgst भी कट चुका है और sgst भी कट चुका है। कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पर मेरा दोनों बन चुका है। अब एस्केप से बैक आएंगे, बैक आने के बाद आ जाएंगे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में आने के बाद इंटर करेंगे, उसके बाद gst रिपोर्ट्स में आएंगे और इंटर करेंगे।
यहाँ पर आपको दिखेगा लिखा हुआ है ट्रैक GST रिटर्न एक्टिविटीज़, उसके नीचे लिखा है GSTR1 और GSTR3B। आपको डायरेक्टली आ जाना है GSTR3B में और इंटर करना है। जब आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए कोई अमाउंट शो नहीं हो रहा है। यहाँ पर एक चीज़ देखिए, अनसर्टन ट्रांजैक्शन करेक्शन नीडेड, मतलब जो हम ट्रांजैक्शन किए हैं वो गलत हो गया, इसको सही कैसे करेंगे? जब सही करेंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा। इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद नीचे आते हैं, यहाँ पर बता रहा है GST registration detail of the party are invalid और नॉट स्पेसिफाइड. इस पर इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको आपका इंटर ही दिख रहा है, बोल रहा है कि GST नंबर जो है आपका गलत है। तो मैंने तो एग्जाम्पल वाला लिया है इसलिए गलत बता रहा है। इंटर करेंगे, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, एक में लिखा हुआ है HSN का प्रॉब्लम है जो कि सेल है जिसमें HSN कोड नहीं डाले हैं। पहले परचेज वाला सही करते हैं, इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद आ जाते हैं रवि वाले पे और कंट्रोल इंटर करेंगे। यहाँ पर GST नंबर जो है ये गलत है, इसको हम सही कर लेते हैं। यहाँ पर नया GST नंबर डालेंगे। तो यहाँ पर हम GST नंबर डाल दिए हैं, इसी से हम देख के पेन नंबर भी डाल देते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे, फिर इंटर करेंगे और इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरा GST नंबर सही हो चुका है। यहाँ पर भी आप देखिए यहाँ पर गलती ही बता रहा है, तो इसको भी सही कर लेते हैं। सही कर लिए हैं, इंटर करेंगे, इंटर करके एक्सेप्ट हो चुका है। कंट्रोल ए करेंगे। जैसे ही यहाँ पर हम कंट्रोल ए किए, आप देखिए यहाँ से परचेज वाला क्या हुआ, हट गया, मतलब उसका GST नंबर हम सही कर दिए तो वो यहाँ से हट गया। वही प्रॉब्लम था, आपको प्रॉब्लम को देखना है और उसका सॉल्यूशन करना है। इंटर करते हैं, यहाँ पर इसका भी सेम प्रॉब्लम है, इसका भी GST नंबर गलत है क्योंकि हमने एग्जाम्पल वाला डाला था, तो इसको भी सही करते हैं। ये सारा GST नंबर आपको गूगल पे मिल जाता है, वहाँ से आप देख के लिख सकते हैं। तो अभी हम लिख देते हैं यहाँ पर और अब GST नंबर लिखते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे और कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे। कंट्रोल ए, कंट्रोल ए। यहाँ पर देखिए छूट गया फिर से, मैं फिर से इंटर करता हूँ और इसको भी कंट्रोल ए करते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यदि आपका छूट जाएगा तो फिर आपका वहाँ पे दिखेगा। यदि आप सही सही फील करेंगे तो फिर आपका सही सही बनेगा। इसीलिए मैं आपको एक एक चीज़ डिटेल में बता रहा हूँ। उसके बाद इंटर करेंगे, इंटर करेंगे और कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे। GST नंबर डालने के बाद भी यहाँ पर देखिए एक प्रॉब्लम आ रहा है। क्या प्रॉब्लम आ रहा है? HSN SAC is invalid, मतलब वहाँ पर HSN कोड नहीं डाला गया है। इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद यहाँ पर हम सामान पे आ जाएंगे, जो मेरा बैग है। बैग के पास आने के बाद आपको कंट्रोल इंटर करना है। कंट्रोल इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा HSN SAC। यहाँ पर आपको स्पेसिफाइड डिटेल हियर करना है।
और एच एस एन कोड आप गूगल से निकाल सकते हैं। गूगल पे आपको सर्च करना है बैग एच एस एन कोड, क्योंकि यहाँ पे हम बैग लिए। आपका जो प्रोडक्ट है आप वो ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम बैग का एच एस एन कोड डाल देते हैं। डालने के बाद कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे, इंटर करते हैं और फिर कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेते हैं, इंटर करेंगे तो अभी देखिए यहाँ पर पूरा खाली हो चुका है, मतलब एक भी यहाँ पर गलत नहीं दिख रहा है। स्केप करके बैक आते हैं, फिर से बैक आते हैं और अभी देखिए अनसर्टन ट्रांजैक्शन जो था जिसमें कि आपका टू दिख रहा था, ये आपका क्लियर हो चुका है। तो आपका भी ऐसा ही रहना चाहिए। यदि अनसर्टन ट्रांजैक्शन में कुछ भी दिख रहा है, वन या टू या जितना भी आप इनवॉइस बनाए हैं, तो फिर आपका यहाँ पर अमाउंट नहीं शो होगा। और यदि शो हो रहा है तो आप उसको सही करिए पहले। यहाँ पर देखिए टैक्सेबल अमाउंट दिख रहा है पाँच हज़ार और GST है जो कि सी GST है, एस GST है। हमने कितना टैक्स भरा था पहले, मैंने जब सामान खरीदा था टू फिफ्टी रुपीज़ का, मतलब पर पीस, तो ढाई सौ का सामान था और दस पीस खरीदे तो ढाई हज़ार हुआ। उस पर तीन सौ रुपया GST लगा था जो कि हमने पे किया था। और जब हम बेचे तो वो पाँच सौ का पर पीस बेचे, पाँच हज़ार हुआ, जिसमें कि हमने टैक्स काटा है सिक्स हंड्रेड का, तो तीन सौ मुझे और पे करना है। यहाँ पर आपको दिख रहा है अच्छे से कि छः सौ हमने टैक्स काटा है, तीन सौ तीन सौ करके S G S T C G S T, और हमने भरा कितना है थ्री हंड्रेड। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा net input tax credit available A minus B. यहाँ से हम स्केप से बैक आते हैं। बैक आने के बाद आ जाएंगे सबसे ऊपर G S T R one. G S T R one में आपका सेल्स रिपोर्ट दिखता है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर आप देखिए अनसर्टन ट्रांजैक्शन आपका एक भी नहीं दिख रहा है, मतलब गलत एक भी नहीं है। नीचे आते हैं, इस पर इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद यहाँ पर मनीष का GST नंबर दिख रहा है, पूरा डिटेल दिख रहा है। इंटर करेंगे तो यहाँ पर आपका बिल दिख जाएगा। एक बार और इंटर करेंगे पूरा इनवॉइस खुल जाएगा। स्केप से बैक आते हैं, यहाँ से आप सेल्स का देख सकते हैं। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि परचेज का कहाँ से देखेंगे, तो ऊपर दिख रहा है ट्रैक GST रिटर्न एक्टिविटीज, यहाँ पर आपको आना है। यहाँ पर आने के बाद इंटर करेंगे, यहाँ पर आपका G S T R two A लिखा हुआ है, आपको इस पर इंटर करना है। जैसे ही आप इंटर करेंगे और आपको यहाँ पे दिखेगा बी टू बी इनवॉइस, आपको इस पर इंटर करना है। फिर एक बार इंटर करना है तो आपको यहाँ पर दिख रहा है रवि का इनवॉइस दिख रहा है, परचेज में जो एंट्री किए थे, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो आप लोगों ने जाना कैसे हम लोग GST कटाएंगे, कैसे चेक करेंगे, G S T R one, G S T R two और G S T R three B में कैसे शो होगा। अब बात रहा कि आपको पे कितना करना है। आप रेगुलर डीलर हैं, आप गुड्स खरीद रहे हैं और फिर बेच रहे हैं, आप खुद यूज नहीं कर रहे हैं, आप उसके इंड यूजर नहीं हैं, ये आपको पता होना चाहिए। आप पर्सनल यूज के लिए नहीं खरीद रहे हैं, सामान खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं।
तो इसमें आपको पे कितना करना है, यहाँ पर थ्री बी में आते हैं और यहाँ पर आपको दिखेगा मैंने 300 पे कर दिया था पहले और अभी हमने टैक्स काटा है 600 का, तो 600 में 300 माइनस करेंगे, जो अमाउंट बचेगा वो हम आईटीसी करेंगे, मतलब पे करेंगे गवर्नमेंट को। तो आप लोगों को समझ में आया होगा कैसे हम लोग इसको सही करते हैं अनसर्टन ट्रांजैक्शन को। तो आप लोगों ने इस वीडियो में जाना GSTR1, GSTR2B और GSTR3B के बारे में। तो यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.